Hello students, welcome to our channel Shweta study point. Student, आज का हमारा टॉपिक है संयुक्त परिवार की मुख्य विशेषताएं। आज के हमारे इस वीडियो में हम संयुक्त परिवार की विशेषताओं के विषय में जानेंगे। तो आइए जानते हैं इस विषय में। अधिक पीढ़ियों के लोग संयुक्त परिवार में पाई जाने वाली पहली विशेषता है, क्योंकि संयुक्त परिवार में एकाकी परिवार की अपेक्षा सामान्यतः तीन चार पीढ़ियों के लोग निवास करते हैं, जैसे दादा दादी, माता पिता, चाचा चाची, ताऊ ताई, भाई बहन, भाइयों की पत्नियां तथा उनके बच्चे। संयुक्त परिवार में पाई जाने वाली दूसरी प्रमुख विशेषता संयुक्त निवास है, क्योंकि संयुक्त परिवार के सभी सदस्य एक ही मकान में निवास करते हैं। इरावती कर्वे ने एक ही छत के नीचे रहना संयुक्त परिवार का मुख्य लक्षण बताया है। दूसरे शब्दों में कहें तो इरावती कर्वे का यह मानना है कि एक ही छत के नीचे रहना संयुक्त परिवार का मुख्य लक्षण है। लेकिन आईपी देसाई इस विशेषता को महत्व नहीं देते। वे इस बात पर बल देते हैं कि अगर सदस्य किसी कारणवश एक ही छत के नीचे नहीं रहते परंतु पारस्परिक अधिकारों एवं कर्तव्यों का पालन करते हैं तो उसे संयुक्त परिवार ही कहा जाता है। दूसरे शब्दों में कहें तो आईपी देसाई का यह मानना है कि यदि परिवार के सदस्य किसी कारणवश एक दूसरे से दूर रहते हैं, लेकिन फिर भी अपने अधिकारों और कर्तव्यों का पालन करते हैं तो उसे संयुक्त परिवार ही कहा जाता है। किंतु अधिकांश विद्वान संयुक्त परिवार की मुख्य विशेषता ही संयुक्त निवास बताते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो अधिकांश विद्वानों का यह मानना है कि संयुक्त निवास स्थान ही संयुक्त परिवार की मुख्य विशेषता है। इन विद्वानों का यह मानना है कि जब संयुक्त परिवार के सदस्यों की संख्या अधिक हो जाती है तो कभी-कभी व्यक्तिगत परिवारों के लिए अलग-अलग घर ले लिए जाते हैं, लेकिन भोजन इत्यादि की व्यवस्था बड़े घर में ही होती है। कहने का तात्पर्य यह है कि सदस्यों की संख्या अधिक होने के कारण व्यक्ति अलग-अलग घर तो ले लेते हैं, किंतु भोजन इत्यादि का प्रबंध बड़े घर अर्थात जिस घर में मुखिया निवास करता है उसी घर में होती है। संयुक्त परिवार का तीसरा लक्षण सदस्यों का सम्मिलित रूप से भोजन करना है।
दूसरे शब्दों में कहें तो संयुक्त परिवार की प्रमुख विशेषता संयुक्त रूप से भोजन करना है। कहने का तात्पर्य यह है कि संयुक्त परिवार के सभी सदस्य एक ही रसोई या चूल्हे का बना खाना खाते हैं। संयुक्त परिवार में कर्ता की पत्नी की देखरेख में परिवार की सभी महिलाएं जैसे लड़कियां, बहुएं आदि रसोई का कार्य करती हैं। परंपरागत रूप से संयुक्त परिवारों में पहले पुरुष भोजन करते हैं तथा बाद में महिलाएं भोजन करती हैं। परंपरागत रूप से संयुक्त परिवार का लक्षण सामान्य संपत्ति रहा है। दूसरे शब्दों में कहें तो सामान्य संपत्ति संयुक्त परिवार में पाई जाने वाली एक प्रमुख विशेषता है, क्योंकि संयुक्त परिवार उत्पादन एवं उपभोग दोनों का ही केंद्र है। अतः न केवल संपत्ति पर सबका समान अधिकार होता है, अपितु एक सामान्य कोष में सभी सदस्य अपनी आय जमा करते हैं और इसी कोशिश से परिवार का खर्च चलता है। कहने का तात्पर्य यह है कि संयुक्त परिवार उत्पादन एवं उपभोग दोनों का ही केंद्र होता है। इसलिए न केवल संपत्ति पर परिवार के सभी सदस्यों का समान अधिकार होता है, बल्कि परिवार का एक सामान्य कोष भी होता है, जिसमें संयुक्त परिवार के सभी सदस्य अपनी आय जमा करते हैं और उसी सामान्य कोष में जमा की हुई आय से परिवार का खर्च चलता है। सामान्य कोष में जमा की हुई आय परिवार के सभी सदस्यों पर समान रूप से बिना किसी भेदभाव के खर्च किया जाता है। श्रम विभाजन भी संयुक्त परिवार की एक प्रमुख विशेषता है। संयुक्त परिवार में तीन चार पीढ़ियों के लोग साथ में निवास करते हैं। घर की महिलाएं घर का कार्य आपस में मिलजुल कर करती हैं तथा पुरुष व्यवसाय में एक दूसरे की मदद करते हैं। अतः संयुक्त परिवार में श्रम विभाजन का गुण पाया जाता है। स्टूडेंट्स, ये थी जानकारी संयुक्त परिवार की मुख्य विशेषताओं के विषय में। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशंस मिल सके।